अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम का है फ्राई। मम्मा अब इसमें क्या कर दे हैं? चले जी, है ना? तो फिर हम इसको भूनेंगे अच्छी तरह।
अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज मैं हाज़िर हूँ फिर से एक नई रेसिपी के साथ। और जैसा कि कल रमज़ान करीम का पहला रोज़ा है, सबको रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो और अल्लाह पाक सब पर अपना ख़ास करम करें, आमीन। और आज मैं हाज़िर हूँ फिर से एक नई रेसिपी के साथ, जो कि मैं अपनी मामा के साथ किचन में आई हूँ और सहरी की तैयारी के लिए हम बना रहे हैं मटर और आलू की सब्ज़ी, जो कि बहुत जल्द और मज़ेदार बन के तैयार होती है। इससे पहले कि मैं अपनी रेसिपी को आपके साथ शेयर करूं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और काइंडली वीडियो को स्किप किए बगैर फुल वॉच किया करें। तो अब चलते हैं रेसिपी की तरफ। मटर आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए मुझे जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए, एक बड़े साइज़ का प्याज जिसको मैंने काट लिया है और टू टेबल स्पून इसमें मैं लूँगी लहसुन अदरक हरी मिर्चों का पेस्ट, जिसमें मैंने थोड़ा सा सूखा धनिया भी ऐड किया था। इसके बाद तीन दरमियाने साइज़ के टमाटर, आधा किलो इसमें ऐड होंगे आलू जिन्हें मैंने कट कर लिया है, आधा किलो इसमें ऐड करूँगी मैं मटर। माशाल्लाह मटर बहुत प्यारे लग रहे हैं। इसके बाद स्पाइसेस जो इसमें मैं ऐड करूँगी, वन टीस्पून ज़ीरा, वन टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिक्स गरम मसाला और हाफ़ टी स्पून इसमें ऐड होगी काली मिर्च पाउडर। स्पाइसेस हो चुके हैं मुकम्मल। अब करते हैं रेसिपी की तैयारी। हांडी में एक कप ऑयल है जो गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी प्याज और आठ से दस मिनट के लिए इसको करूँगी फ्राई। दस मिनट गुजर चुके हैं और दस मिनट बाद प्याज हो चुका है फ्राई। अब इसमें मैं ऐड करूँगी लहसुन अदरक हरी मिर्चों का पेस्ट और साथ ही इसमें ऐड कर दूँगी टमाटर।
ये तमाम ऐड करने के साथ साथ इसमें मैं तमाम स्पाइसेस भी ऐड कर दूँगी और इसको आठ से दस मिनट के लिए अच्छी तरह मसाले के साथ भूनूँगी। भूनने के दौरान इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी पानी ताकि मसाला अच्छी तरह से गल जाए। यहाँ आप देख सकते हैं कि मसाला हमारा हो रहा है फ्राई। अभी हमने इसको मज़ीद फ्राई करना है ताकि ये अच्छी तरह से ऑयल छोड़ दे और इसका एक अच्छा सा कलर आ जाए। दस मिनट बाद आप देख सकते हैं कि मसाला हमारा बिल्कुल भुन चुका है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी आलू मियाँ <laughs> और दस मिनट तक आलू को मसाले के साथ फ्राई कर लूँगी। ये मटर आलू की बहुत ही आसान रेसिपी है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और बहुत जल्द बनकर तैयार भी हो जाती है और बहुत मज़ेदार बनती है। दस मिनट गुज़र चुके हैं और आप देख सकते हैं कि आलू हमारे मसाले के साथ हो चुके हैं फ्राई। अब इसमें मैं ऐड करूँगी मटर, इसको अच्छी तरह से कर लूँगी मिक्स और 10 से 15 मिनट के लिए भून लूँगी। पंद्रह मिनट गुज़र चुके हैं और आप देख सकते हैं कि मटर और आलू हमारे भुन चुके हैं, तकरीबन भुन चुके हैं और इसकी मज़ेदार सी लुक आप देख सकते हैं। और अभी इसको हमने मज़ीद पकाना है ताकि मटर भी अच्छी तरह से पक जाएँ और आलू भी कच्चे ना रह जाएँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक गिलास पानी और एक गिलास पानी ऐड करके इसको पंद्रह मिनट के लिए मज़ीद ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। और हमने इसको इतना इसकी ग्रेवी नहीं करनी, इसको बिल्कुल ड्राई फॉर्म में बनाना है, लेकिन ये बहुत ही मज़ेदार सा सालन बनकर रेडी हो जाएगा। पंद्रह मिनट गुज़र चुके हैं, अब करते हैं सालन की सूरत हाल को चेक। और आप देख सकते हैं कि अभी आलू मटर में बहुत ही पानी मौजूद है और आप इसकी जोशीली और धुआंधार लुक देख सकते हैं। <laughs> अभी हमने इसको मज़ीद पकाना है और इतना पकाना है ताकि पानी बिल्कुल खुश्क हो जाए और ऑयल भी छोड़ दे। यहाँ आप देख सकते हैं कि मटर आलू की सब्ज़ी में पानी काफ़ी हद तक खुश्क हो चुका है। अभी हम इसको पाँच मिनट मज़ीद पकाएंगे ताकि ये मज़ीद अच्छी तरह भुन जाए और ऑयल छोड़ दे। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं कि सालन हमारा हो चुका है बिल्कुल तैयार। अब लास्ट में मैं इसमें ऐड करूँगी हरा धनिया, जिससे इसकी लुक और भी यमी हो जाएगी।
और यहाँ आप मटर और आलू की मज़ेदार सी यमी सी सब्ज़ी देख सकते हैं। ये मटर आलू की नहायत ही आसान रेसिपी है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ और कोई भी ख़ास मेहनत नहीं करनी पड़ी। हम अब इसको सहरी में पराठे के साथ करेंगे एंजॉय। आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगी। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इंशाअल्लाह अब आऊँगी नई क्रिएटिव एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।